नमस्कार, apkaakhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। सोमवार 4 सितंबर का दिन भारत के इतिहास का एक स्वर्णिम दिन माना जाना चाहिए, जब देश की एकता और अखंडता के बारे में हमारे देश की सर्वोच्च अदालत ने वो किया जो 75 सालों से, या कम से कम कहें संविधान बनने के बाद 73 सालों से उससे अपेक्षा थी। अपेक्षा ये होती है सुप्रीम कोर्ट से ही नहीं, सभी अदालतों से, देश के सभी नागरिकों से जो इस देश के संविधान में यकीन रखते हैं, विश्वास रखते हैं, और उन सब से जो इस देश की एकता और अखंडता को बनाए रखना चाहते हैं। सोमवार को जो दृश्य था सुप्रीम कोर्ट में वो देखने लायक था। इससे पहले ऐसा दृश्य आपको कभी देखने या पढ़ने को, सुनने को नहीं मिला होगा। मामला आपको पता है कि क्या चल रहा है सुप्रीम कोर्ट में। जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 को हटाने के मुद्दे पर जो याचिकाएँ दायर हुई हैं सरकार के इस फैसले को चुनौती देने की, उन पर सुनवाई चल रही है। और उन पर सुनवाई के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और पूरी संविधान पीठ का जो रवैया था, एक मत रवैया, एक राय से, वो बहुत से पाक समर्थक तत्वों को भारत में उनको का दिल दहला देने के लिए काफ़ी है। ये अगर रवैया सुप्रीम कोर्ट का है तो सरकार को इससे कितना बड़ा बल मिलेगा, इसे आप समझ सकते हैं। तो हुआ क्या? हुआ ये कि याचिकाकर्ता जो नंबर एक हैं, मोहम्मद अकबर लोन, वो इस समय नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोकसभा सदस्य हैं। 2018 में वो नेशनल कॉन्फ्रेंस के विधानसभा सदस्य थे और विधानसभा के पटल पर, विधानसभा के अंदर उन्होंने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। कुछ नहीं हुआ, कोई मुकदमा नहीं हुआ, क्योंकि आप विधानसभा या संसद के अंदर जो कुछ बोलते हैं उसके आधार पर आप पर मुकदमा नहीं चल सकता। लेकिन वो उनकी पाकिस्तान परस्ती बड़ी साफ थी। और जम्मू कश्मीर में ऐसे लोग खोजेंगे आप तो एक खोजेंगे, चार मिलेंगे, और उसमें बड़े-बड़े नेता मिल जाएँगे आपको। मैं हुर्रियत कॉन्फ्रेंस या अलगाववादी नेताओं की तो बात ही नहीं कर रहा हूँ, वो तो पाकिस्तान के पैसे पर पलते बढ़ते रहे हैं, तो इस वो पाकिस्तान जिंदाबाद बोलें तो वो बात समझ में आती है, क्योंकि इसी का पैसा मिलता है, उनकी रोज़ी रोटी इसी से चलती है।
उनको भारत का विरोध करने के लिए पैसा मिलता है, ये बात साबित हो चुकी है। जिस तरह से एनआईए कार्रवाई कर रहा है पिछले 2019 से, 5 अगस्त 2019 के बाद से, उससे बड़ा स्पष्ट है ये बहुत बड़ा नेक्सस था जिसको तोड़ा जा रहा है। पूरा टूट गया है अभी कहना मुश्किल है। सरकारी पदों पर सरकार में जो लोग बैठे हुए हैं, पाक समर्थक, आतंकवादियों के समर्थक, उनकी बड़े पैमाने पर छटाई हो रही है, सफाई हो रही है, लेकिन अभी वो जो है अभियान पूरा नहीं हुआ है। तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट का ये कहना कि जो मुख्य याचिकाकर्ता है उनकी ओर से एक एफिडेविट आना चाहिए। हालांकि ये, ये मुद्दा उठाया सॉलिसिटर जनरल ने, सरकार की ओर से कहा गया कि ये पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाते रहे हैं और यहाँ संविधान के अनुच्छेद, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के अधिकार का उपयोग करते हुए सर्वोच्च अदालत के सामने पेश हुए हैं। तो पहले तो ये बताएं कि इनकी निष्ठा भारत के संविधान में है या नहीं, ये जम्मू कश्मीर को भारत का अभिन्न अंग मानते हैं या नहीं, और इन, इन, इन सज्जन के वकील कौन है ये बताने की ज़रूरत नहीं है, कपिल सिब्बल। कपिल सिब्बल उनकी ओर से वकालत करने के लिए खड़े हुए तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कहा कि अपने मुवक्किल से कहिए कि पहले एफिडेविट दें कि वो भारत के संविधान में विश्वास रखते हैं और जम्मू कश्मीर को भारत का अभिन्न अंग मानते हैं। इस पर कपिल सिब्बल विफर पड़े। मतलब कायदे से होना चाहिए था कि शर्म आनी चाहिए थी कि एक ऐसे व्यक्ति का मुकदमा लड़ रहे हैं, उनका मुवक्किल ऐसा है जो भारत के संविधान पर यकीन नहीं करता, भारत की एकता अखंडता पर यकीन नहीं करता, लेकिन कपिल सिब्बल को इसमें कोई शर्म नहीं आई, क्योंकि वो वो ऐसे ही लोगों का केस लड़ते हैं जो भारत विरोधी हैं, जो मन से, शरीर से, हर तरह से भारत का विरोध करना जिनका, जिनके जीवन का एकमात्र लक्ष्य है। ऐसे लोगों के वकील कपिल सिब्बल आपको हर मामले में मिल जाएंगे। इस मामले में भी कपिल सिब्बल ने कहा कि ये बात ठीक है, लेकिन जिसने ये बात कही है उस नहीं नहीं पहले उन्होंने ये कहा कि पहले तो ये पता होना चाहिए कि किन परिस्थितियों में कहा, और कहा तो क्या इसका कोई रिकॉर्ड है। तो असेंबली के फ्लोर पर बोला है तो रिकॉर्ड ना होने का कोई सवाल नहीं है, और परिस्थितियां कोई भी हों, आप देश के विरोध में, देश के संविधान के विरोध में कैसे बोल सकते हैं, और उसको कैसे कोई बड़ा वकील डिफेंड कर सकता है सुप्रीम कोर्ट में खड़े होकर। लेकिन कपिल सिब्बल ने ये किया और वो बार बार करते रहे। कपिल सिब्बल की इस बात से सहमत नहीं हुए चीफ जस्टिस और उनके साथी। कहा कि नहीं, अपने मुवक्किल से कहिए कि पहले एफिडेविट फाइल करें, और एफिडेविट में ये होना चाहिए कि वो भारत के संविधान में निष्ठा रखते हैं और जम्मू कश्मीर को भारत का अभिन्न अंग मानते हैं।
इस पर कपिल सिब्बल और ज़्यादा चिढ़ गए। उन्होंने कहा कि ये उनसे कहा जाना चाहिए, मुझसे क्यों कहा जा रहा है? ये हुआ कि आप उनके वकील हैं, आपके मुवक्किल हैं। तो उन्होंने कहा कि मैं उनकी ओर से बहस नहीं करूंगा। उन्होंने कहा मैं हसनैन मसूदी, जो दूसरे नेशनल कॉन्फ्रेंस के लोकसभा सदस्य हैं, उनकी तरफ से जो है बहस करूंगा। चीफ जस्टिस माने नहीं। उन्होंने कहा आप उनकी तरफ से बहस कीजिए, आप मोहम्मद अकबर लोन की तरफ से भी बहस कीजिए, हम आपको सुनेंगे, लेकिन पहले अपने मुवक्किल को कहिए। तो कपिल सिब्बल ने बजाय ये कहने कि हाँ मैं कहूँगा उनसे एफिडेविट फाइल करने के लिए, उन्होंने कहा कि वो तो लोकसभा सदस्य हैं, लोकसभा सदस्य बनने के लिए शपथ लेनी पड़ती है भारत के संविधान की, तो उन्होंने संविधान की शपथ तो ली ही है। यानी कपिल सिब्बल आखिर क्यों चाहते थे कि मोहम्मद अकबर लोन भारत के संविधान और भारत की एकता अखंडता का हलफनामा दायर न करें सुप्रीम कोर्ट के कहने के बावजूद। लगातार कपिल सिब्बल चिढ़ते रहे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की पांच जजों की जो बेंच है, संविधान पीठ है, वो उनकी बात सुनने को, मानने को तैयार नहीं हुई। सॉलिसिटर जनरल tusharmehta ने कहा कि अगर इनसे एफिडेविट न लिया गया तो दूसरे लोगों को इससे प्रोत्साहन मिलेगा, दूसरे लोगों को लगेगा कि ये बोलकर हम बच सकते हैं और ये बोला जा सकता है। अब आप देखिए, जम्मू कश्मीर में आतंकवाद पिछले तीन दशक से ज़्यादा समय से चल रहा है। भारत विरोधी नारे लगाना, भारत का झंडा जलाना, पाकिस्तान का झंडा फहराना, पाकिस्तान के समर्थन में नारे लगाना, ये सब जम्मू कश्मीर के जनजीवन की आम बात हो गई थी। और ये आम बात का ये सिलसिला रुक, रुका है या बदलना शुरू हुआ है 5 अगस्त 2019 से, जब अनुच्छेद 370 को शिथिल किया गया, उसको निष्प्रभावी किया गया और 35 ए को हटा दिया गया। 35 ए के बारे में पहले ही सुप्रीम कोर्ट कह चुका है कि इसने लोगों के मौलिक अधिकार छीन लिए। जिस व्यवस्था ने, जिस कानून ने लोगों के मौलिक अधिकार छीन लिए, उस पर इस देश की बड़ी राजनीतिक पार्टियां तिरपन साल तक चुप रहीं। बल्कि ये चौवन में आया था तो दो साल और घटा लीजिए। तो इतने लंबे समय तक, पाँच दशक तक इस मुद्दे पर कोई बोलने को तैयार नहीं था, उस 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 प्रावधान को हटाने के लिए तैयार नहीं था। ये इस देश में चलता रहा और ये ये सब होता रहा कांग्रेस की शह से और नेशनल कॉन्फ्रेंस और दूसरी जो घाटी की पार्टियां हैं, पीडीपी और दूसरे छोटे दल जो हैं, उन, उन, उनकी वजह से और अलगाववादियों की वजह से। जिस तरह से अलगाववादियों को आज तक की, मतलब इस सरकार से पहले की सभी सरकारों ने अपने दामाद की तरह ट्रीट किया, उनको केंद्र सरकार से पैसा मिलता था, उनको केंद्र सरकार से आवास मिलता था जिसका किराया केंद्र सरकार देती थी, उनके आने जाने का हवाई जहाज़ का किराया केंद्र सरकार वहन करती थी। तो आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि क्या हो रहा था इस देश में।
अगर 5 अगस्त 2019 को ये ये प्रस्ताव राज्यसभा फिर लोकसभा में ना आया होता 370 35 से ना हटाया गया होता तो देश धीरे धीरे कश्मीर को खो भी देता। वो परिस्थिति बन रही थी। पत्थरबाजी, आंदोलन का कैलेंडर जारी करना, पाकिस्तान का खुला समर्थन करना, ये कहना कि 370 को छुआ तो जो है तिरंगा उठाने वाला हाथ में कोई नहीं रहेगा। अगर अगर 370 को हटाया तो खून की नदियाँ बह जाएँगी। वो सब आज बिलों में घुसे हुए हैं। इसलिए एक सरकार आई जिसने एक फैसला लिया, निर्णायक फैसला लिया और तय किया कि ये अब नहीं चलेगा, अब तक चला वैसा नहीं चलेगा। क्यों नहीं चलेगा? क्योंकि ये देश के हित में नहीं है, ये देश की एकता और अखंडता के हित में नहीं है, इसलिए नहीं चलेगा। और उसका नतीजा आप देखिए, जम्मू कश्मीर में जो खुशहाली आई है, जो तरक्की आ रही है, लोगों में जो अमन चैन की भावना है, जिस तरह से सामान्य जनजीवन चल रहा है, अब कोई पत्थरबाजी नहीं होती, कोई आंदोलन आंदोलन का कैलेंडर जारी नहीं होता। अब सीमा से घुसपैठ भी मिनिमम हो गई है, कम से कम हो गई है। आतंकवादियों के खिलाफ अभियान बहुत तेज़ हो चुका है। बड़ी संख्या में इस बीच में आतंकवादी मारे गए हैं और किसी आतंकवादी के जनाजे में भीड़ नहीं जुटती। अब ये परिवर्तन हुआ है। लेकिन kapilsibal जैसे लोग हैं जो इन परिस्थितियों को, जो इन सच्चाइयों को स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन जिस तरह से अब तक अदालतों का भी रवैया रहा है, उसको भी देखते हुए इस बात की कतई उम्मीद किसी को नहीं थी कि सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर स्टैंड लेगा। इससे पहले होता तो अगर मुद्दा उठता भी तो ये कहकर टाल दिया जाता, जो kapilsibal ने दलील दी कि वो लोकसभा के सदस्य हैं तो सदस्यता की शपथ के साथ संविधान की शपथ ली ही जाती है, तो इसलिए ज़रूरत क्या है। लेकिन ये इंश्योर किया chief justice of India D Y Chandrachud और उनके साथियों ने, ये एक मैसेज देने के लिए कि वो दिन चले गए जब आप आतंकवाद का समर्थन कर सकते हैं, जब आप पाकिस्तान का समर्थन कर सकते हैं और आपके खिलाफ कुछ नहीं होगा। अब ये देश बदल चुका है, अब इस देश का निजाम बदल चुका है और इस देश की व्यवस्था बदल रही है। सरकार बदलने से व्यवस्था नहीं बदलती। अगर सरकार निर्णायक हो तब व्यवस्था बदलती है, जो बदलती हुई दिखाई दे रही है।
आज सुप्रीम कोर्ट ने अगर ये स्टैंड लिया है तो इसलिए कि उनको मालूम है कि इसके पीछे एक मजबूत सरकार खड़ी है, जो जो जिसमें दृढ़ राजनीतिक इच्छा शक्ति है, जो फैसले ले सकती है और फैसलों को लागू करा सकती है। सुप्रीम कोर्ट के जजेस को भी दिखाई दे रहा है कि पिछले चार साल में जम्मू कश्मीर में क्या परिवर्तन आया है। 370 हटने से किसका फ़ायदा, किसका नुकसान हुआ है? सिर्फ और सिर्फ अलगाववादियों और आतंकवादियों का नुकसान हुआ है। उनकी उनकी मदद से राजनीति करने वालों का नुकसान हुआ है। आम आदमी का फ़ायदा ही फ़ायदा हुआ है। और इतना ही नहीं, इस घटना के जरिए सुप्रीम कोर्ट ने kapilsibal जैसे वकीलों को भी एक संदेश दिया है कि बस अब इससे आगे नहीं है। एक सीमा होती है। आप देश के विरोध में खड़े लोगों, जो जो देश के संविधान में विश्वास न करते हों, देश की एकता अखंडता पर जिनका भरोसा न हो, उनका, उनके पक्ष में खड़े होंगे तो आप भी जवाबदेह होंगे। बार-बार kapilsibal चिढ़ रहे थे कि मुझसे क्यों कह रहे हैं, उनसे कहिए। तब भी कह रहे हैं कि अगर उन्होंने ऐसा कहा है तो मैं, मैं उनकी ओर से वकील नहीं रहूँगा, उन, उनका केस छोड़ दूँगा। जो पूरी दुनिया को बात मालूम है वो kapilsibal को नहीं मालूम है। अब भी बचाने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर ऐसा उन्होंने कहा है तो, और या अगर ऐसा वो कहेंगे तो। तो इससे समझिए कि कितनी तरह की बीमारियाँ पनप रही थीं, अदालत से लेकर सामान्य जनजीवन तक। ये लोग घुन की तरह इस देश को खोखला कर रहे थे। आतंकवादियों का केस लड़ना, नक्सलवादियों का केस लड़ना, जो अपराधी हैं, माफिया हैं, उनका केस लड़ना, ऐसे वकीलों को भी एक्सपोज किया जाना चाहिए। आप अपने किसी मुवक्किल के पक्ष में खड़े हो सकते हैं, लेकिन आप ऐसे व्यक्ति के पक्ष में कैसे खड़े हो सकते हैं जो देश के विरोध में खड़ा हो? ये सवाल देश आज इन लोगों से पूछ रहा है और लोगों की ये भावना सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुंच रही है। सोमवार, फिर कह रहा हूं, सोमवार 4 सितंबर 2023 का दिन इसलिए याद रखा जाना चाहिए कि इस दिन सुप्रीम कोर्ट ने जन भावना और संविधान की भावना दोनों के आधार पर एक स्टैंड लिया, जिसकी जितनी सराहना की जाए कम है। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।